फ्रेंड, आप आईएएस के डेली विशेष हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। आज हम आर्टिकल, कुछ आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं जो कि बहुत ही अच्छे आर्टिकल हैं। इसमें से दैनिक भास्कर का और दैनिक भास्कर का है, एक बिजनेस स्टैंडर्ड का और जनसत्ता का है। ठीक है, तो हम अपना जो आर्टिकल है वो शुरू करते हैं। ये आर्टिकल जो दैनिक भास्कर के बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। तो ये जो है तो हमारे एक्स जो पीएम प्रधानमंत्री जी रहे हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो कि उदार आर्थिक नीतियों के सूत्रधार भी रहे हैं अपने और विश्वविख्यात आर्थिक अर्थशास्त्री भी हैं। तो उनसे थोड़ा ये जो डायरेक्ट ये राजनीति भास्कर के संपादक जो हेमंत अत्री जी से उनकी डायरेक्ट जो बातचीत हुई है, तो ये आर्टिकल में वो पूरी बातचीत उनकी यहाँ पास ज्यों के त्यों दी हुई है। तो उस आर्टिकल के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। इससे थोड़े से अपनी जो वर्तमान परिदृश्य में जो अपनी आर्थिक भारत की जो इकोनॉमी जो मंदी की ओर जो जा रही है, तो उसके बारे में इसमें बहुत ही अच्छे से विश्लेषण किया गया है। तो उसके बारे में हम यहाँ पास डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं आर्टिकल की ओर। यहाँ पास डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर ही पूछे गए उनसे, मतलब कि पीएम जैसे एक्स पीएम जैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो उसी बारे में उनके तो कुछ अच्छे विश्लेषण हैं अर्थशास्त्र के दृष्टिकोण से। ठीक है, तो यहाँ पास जैसे कि यहाँ पास उनसे जब अर्थव्यवस्था के बारे में पूछा गया तो मतलब कि जैसे अपना जो सरकार का सौ दिन कंप्लीट हुए और उसी में से जो अर्थव्यवस्था के उसके विपरीत जो गिरती हुई अर्थव्यवस्था अपनी है, तो उसके बारे में जब उनसे सवाल पूछा गया तो उनके कुछ तर्क थे। यहाँ पास उन्होंने जो वर्तमान स्थिति है भारत की, तो उसकी जो आर्थिक मंदी के बारे में विश्लेषण वो किया है कि बहुत ही मतलब भारत की जो अर्थव्यवस्था है बहुत ही मंदी की ओर जा रही है, है ना। उसके बारे में उनके कुछ उन्होंने कुछ आंकड़े भी दिए हैं, जैसे कि जो है अपनी पिछली तिमाही की जो जीडीपी जो विकास दर थी तो पाँच परसेंट पिछली तिमाही की जो है, जो कि पिछले छः वर्षों में सबसे कम है, है ना। और वहीं नॉमिनल जीडीपी भी अपने पंद्रह साल के निचले स्तर पर है, है ना। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा अपने मतलब कि अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से बहुत ही भयावह संकट जो नज़र आ रहा है, है ना। तो उसके बारे में इन्होंने स्पष्ट अपनी तरफ से किया हुआ है। और साथ ही यहाँ पर स्पेशल कुछ जो क्षेत्र हैं जो कि ज़्यादा मतलब कि बहुत ही सेंसिटिव जोन पे हैं, जो कि सबसे ज़्यादा खतरे की उस पर देखे जाते हैं, तो उसमें से पहला मतलब ऑटोमोटिव सेक्टर है, है ना, जिसमें से उत्पादन में बहुत ही ज़्यादा ये गिरावट इसमें देखी गई है, है ना। इसमें सही वही साथ ही साढ़े तीन लाख से ज़्यादा नौकरियाँ भी जा चुकी हैं इस सेक्टर से, है ना। और इसमें इसके जो उदाहरण के बारे में मानेसर, पिंपरी चिंचवड़, है ना, चेन्नई जैसा ऑटोमोटिव सेक्टर जो है तो इससे जूझ रहे हैं गंभीर समस्या में, है ना।
तो और इससे संबंधित जो भी उद्योग है तो वो बहुत ही मतलब कि मंदी की तरफ जा रहे हैं, है ना। और वहीं साथ ही यहाँ पर से ट्रक उत्पादन में भी भारी मंदी देखने को मिली है, है ना। और जिससे कि अपनी जो मालों का जो वस्तु जो आवश्यकता है तो बहुत ही ज़्यादा मतलब कि धीमी मांग हो गई है, है ना। तो इससे भी मतलब अपनी आर्थिक स्थिति बहुत ही ज़्यादा मतलब कि लो होती जा रही है देश की, है ना। और ये एक मंदी की स्थिति है और साथ ही इससे सर्विस सेक्टर भी अपना बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हो रहा है, है ना। तो इससे और कुछ मतलब कि ऐसे क्षेत्र है जिसके बारे में उन्होंने डिस्कस किया, जैसे रियल एस्टेट सेक्टर है, है ना। इसमें भी मंदी के आसार मंदी देखी जा रही है, है ना, जिससे कोई अपने ईंट स्टील इलेक्ट्रिकल जैसे संबद्ध उद्योग भी इससे बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। वहीं कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस का जो उत्पादन है उनमें भी गिरावट हो रही है। साथ ही अपनी जो कोर सेक्टर बहुत ही धीमा हो रहा है, ये जो अपनी आठ कोर सेक्टर है तो उसमें से भी इनमें काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि अपनी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छे संकेत नहीं है, है ना। और वहीं देखा जाए तो अपनी ग्रामीण अर्थव्यवस्था की बात की जाए तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था की स्थिति भी कोई कुछ मतलब कि खास ठीक नहीं है, वहाँ भी इस तरह की समस्याएँ देखने को मिल रही हैं, है ना। तो यदि देखा जाए कि अभी जो बेरोज़गारी के आंकड़े आए थे तो ये 2017-18 में जो बेरोज़गारी के आंकड़े थे पिछले 45 सालों में ये सबसे ज़्यादा लगभग छः परसेंट के आसपास जो ये बेरोज़गारी इसमें मतलब कि देखी गई थी, तो सबसे उच्च स्तर ये है ना, अपने पैंता पिछले 45 सालों में। तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कि बहुत गंभीर समस्या देखी जा रही है यहाँ पास, है ना। और ये अपने जो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा इसमें से एक उन्होंने उदाहरण भी दिया हुआ है कि जैसे मंदी का संकेत इससे ही देख सकते हैं कि जो बिस्किट के दाम हैं तो पाँच रुपए के जो पैकेट है उनकी बिक्री में भी गिरावट आ गई है। तो इससे तो स्पष्ट हो जाता है कि जब इतनी छोटी सी चीज़ भी प्रभावित हो गई है तब तो बड़े लेवल पे तो बात ही कुछ और कि वो तो निश्चित तौर पे उस चीज़ से प्रभावित होगी ही होगी, है ना। तो उसके बारे में उन्होंने बताया। और वहीं बचत में बिल्कुल सी गिरावट आ गई है, मांग में तो कमी बिल्कुल आ ही गई, तो उसके बारे में उन्होंने स्पष्ट किया है, है ना। और साथ ही उन्होंने कुछ मतलब कि बताया भी कि ये जो है तो ये लंबे समय तक मतलब ये जो मंदी आई है तो ये लंबे समय तक वाली मंदी है, ये इतना जल्दी मतलब नहीं, इसको थोड़ा टाइम लगेगा, है ना। इसलिए इस समय थोड़ा सरकार को रणनीतिक दृष्टि से कुछ थोड़ा ठीक ठाक ढंग से इसको टैकल करना पड़ेगा, है ना। तो और इसके बारे में जो जिम्मेदार कारण है तो उनके बारे में उन्होंने कुछ स्पष्ट किया है, जैसे कि नोटबंदी है, है ना, और जीएसटी है। तो नोटबंदी तो थी ही गलती, और उसके साथ इसका जो जीएसटी भी आ गई तो इससे डबल अर्थव्यवस्था को जो है दोहरी मार पड़ गई, है ना। और इससे जो हमारी जो इकोनॉमी है तो और भी मतलब कि मंदी की तरफ चली गई, है ना। और ये जो है तो मतलब कि एक गंभीर समस्या है। और ये देखिए इसमें तो इस ये जो नोटबंदी वगैरह हो गई, इससे जो हमारे तो बैंक में भी थोड़ा सा मतलब कि जो मनी का रोटेशन वो भी बहुत ही प्रभावित हुआ है।
तो ये समस्याएँ कुछ ज़्यादा मतलब सकारात्मक अर्थव्यवस्था की दृष्टि से नहीं दिख रहे हैं। तो इसके बारे में इन्होंने मतलब स्पष्ट किया है बारीकी से। और उसके बाद फिर यहाँ पास उन्होंने नोटबंदी और जीएसटी की जो है तो अर्थव्यवस्था पर एक थोड़ा सा और गहराई से विश्लेषण किया है कि नोटबंदी और अर्थव्यवस्था जो है तो उसका कुल प्रभाव कैसा रहा है और साथ ही रोज़गार इससे कैसे प्रभावित हुआ है। तो उसके बारे में उन्होंने बताया कि यहाँ पास जो है तो नकदी के कारण ये जो मेन समस्याएँ हैं, तो पहली बात तो ये जो हमारी जो मंदी की स्थिति है तो मूल समस्या है तो नकदी की कमी, नकदी की कमी के कारण ही ये संकट मतलब कि ये संकट उत्पन्न हुआ है, है ना। मेन तो ये है तो कि मनी का जो सप्लाई है तो बेहतर तरीके से फ्लो नहीं हो पा रही है, है ना। और साथ ही यहाँ पर से देखा जाए तो इन्होंने बताया है कि भारत में जो है तो अनौपचारिक अर्थव्यवस्था जो है पर्याप्त मात्रा में वो नकदी पर ही चलती है पूरी तरह से वो, <coughs> है ना, तो वो नकदी पे ही डिपेंड है। और इससे जो है तो बहुत सी ऐसी बड़ा हिस्सा है जो कि उनकी जो गतिविधियाँ हैं तो औपचारिक अर्थव्यवस्था है तो वैध हैं, और वैध हैं तो वो भी कर सीमा से दायरे, कर सीमा के दायरे से तो बाहर है, लेकिन इनको काली अर्थ यानी कि ब्लैक मनी के वो ब्लैक इकोनॉमी के उसमें नहीं लाया जा सकता है, है ना। तो वो भी इससे प्रभावित हुए हैं जब ये नोटबंदी वगैरह हुई तो, है ना। तो इससे जो है तो मतलब कि प्रभावित हुआ। और साथ ही जो कृषि क्षेत्र है तो जो कृषि क्षेत्र है तो स्पेशल तौर पे देखा जाए तो जो कृषि क्षेत्र अपना जीडीपी का पंद्रह परसेंट वो मुख्य रूप से नकदी पर ही चलती है कृषि क्षेत्र, है ना। तो कृषि अपना जो है तो नकदी पे चलता है, ठीक है। और उसमें तो कैशलेस वगैरह सिस्टम इतना ज़्यादा नहीं है कि हम कर लें, है ना। और जो नोटबंदी के बाद जो नकदी की जो किल्लत आई थी तो उससे जो क्षेत्र हैं तो बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं, क्योंकि ये टोटल डिपेंड नकदी पे ही थी। और जब नकदी की कमी हो गई तो निश्चित तौर पे लगभग एकदम चीज़ों अब जो मांग थी तो पूरी तरह से क्या गिर गई, है ना, डिक्रीज़ हो गई, तो इससे ये समस्याएँ उत्पन्न हो गई। और यहाँ पर से एक आंकड़े भी हैं, मतलब कि एक रिपोर्ट है centre for monitoring Indian economy C M I I की रिपोर्ट के अनुसार उसने बताया कि जो नोटबंदी के ठीक बाद जो जनवरी अप्रैल जनवरी से अप्रैल 2017 के दौरान जो असंगठित क्षेत्र थे तो असंगठित क्षेत्र में डेढ़ करोड़ नौकरियाँ खत्म हुई हैं। असंगठित क्षेत्र में डेढ़ करोड़ नौकरियाँ जो है तो डायरेक्ट नोटबंदी के जस्ट बाद खत्म होती। ये नोटबंदी का एक घातक परिणाम देखने को डायरेक्ट ही स्पष्ट होता है यहाँ से। और साथ ही जैसी नौकरियाँ खत्म हुई तब क्या होगा, लोग अपने गाँव की ओर लौटेंगे। और गाँव के ओर लौटने के साथ यहाँ पर ये भी देखा गया कि जो मनरेगा था तो मनरेगा के कामों में काफ़ी एकाएक उछाल आ गया, मतलब उनकी डिमांड बढ़ गई, मनरेगा में काम की बहुत ज़्यादा मांग बढ़ गई। और इसकी जो एक्सेप्टेंस सरकार के द्वारा इस मामले में देखी गई कि मनरेगा में सरकार ने बजट आवंटन में भी काफ़ी बढ़ा बढ़ोतरी की थी, है ना। तो ये भी एक ग्रामीण संकट जो है तो ये इसको भी एक्सेप्टेंस देता है कि कैसे मतलब कि नौकरियाँ ख़त्म हुई तो मनरेगा में शिफ्ट हो गया, है ना। तो मनरेगा सरकार का भी आवंटन बढ़ा दिया इसीलिए, है ना। तो ये भी देखा गया। और वहीं देखा गया तो कि कारपोरेट निवेश जो है तो जीडीपी का साढ़े सात परसेंट से गिर करके जो है टू पॉइंट सेवन परसेंट आ गया है कारपोरेट निवेश।
और जो कि 2010-11 में सकल घरेलू उत्पाद का 15 परसेंट था, जो कि सबसे हाईएस्ट लेवल पे था। तो वो उसकी भी ये स्थिति कॉर्पोरेट सेक्टर की है, जो कि मेन ग्रोथ इंजन टाइप से ही अपना ना टू पॉइंट सेवन परसेंट पे आ गया है। तो ये नोटबंदी का जो प्रभाव है तो इससे असंगठित क्षेत्र तो बुरी तरह से प्रभावित हुआ ही, संगठित क्षेत्र भी उसमें उसके मतलब कि पूरी तरह से प्रभावित हुए हैं उसमें। तो नोटबंदी और जीएसटी का गलत तरीके से जल्दबाजी में इस तरह का इम्प्लीमेंटेशन जो है तो वही हमारी अर्थव्यवस्था को मंदी की ओर धकेलने में बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार माना गया है ना। हालाँकि यहाँ पास जो है तो मनमोहन जी मतलब कि पीएम जी जो हैं, एक्स पीएम जी हैं, तो उन्होंने जीएसटी का तो समर्थन किया है, लेकिन इसके जो ख़राब तरीके से इसका इम्प्लीमेंटेशन है उसको उन्होंने वो किया है कि ये इसका जो इसको क्रियान्वित करने का जो तरीका है तो वो जल्दबाजी में किया गया डिसीजन है, और कोई भी जल्दबाजी का डिसीजन इतना ज़्यादा सही तरीके से नहीं हो पाता है, है ना। इसके बारे में जैसे कि उन्होंने कुछ उदाहरण भी दिया कि कैसे जल्दबाजी इसमें की गई है। जैसे कि अपने S M S M E sector हैं तो इसमें जो है सोर्सिंग जो प्रभावित कैसे हुई है कि बड़ी कंपनियां हैं तो बड़ी कंपनियां उन आपूर्तिकर्ता से खरीद करना पसंद करती थी, ठीक है, तो जो जीएसटी रसीद प्रदान कर सकते हैं। अब क्या हुआ कि अन्य मामलों में आयात की उन छोटी जो भारतीय कंपनी है ना उनसे सोर्सिंग पर प्राथमिकता तो दी गई, लेकिन जो जीएसटी के दायरे में मुश्किल से ही आ पा रही थी। इससे क्या हुआ कि जो चाइना का माल था तो क्या हुआ, भारत पे, तो भारत के उसमें डंप कर गया, चाइना का माल आ गया। अब इससे क्या हुआ, अपनी आपूर्ति श्रृंखला बाधित हो गई, आपूर्ति श्रृंखला बाधित हो गई और चीन का माल हमारे बाज़ारों पे आकर के डंप हो गया। और दूसरी समस्याएं जैसे कि स्लैब, जो टैक्स स्लैब है जीएसटी के जो अपने हैं, चाहे तो उनमें भी अस्थिरता बनी रही, कभी कम कभी ज़्यादा इनमें कटौती होती गई, नियम में बदलाव करता गया, है ना। तो इससे भी हमारे जो है छोटे मध्यम व्यवसायी बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। तो ये हमारी मतलब कह सकते हैं कि एक नीतिगत अस्थिरता भी रही इसमें से, पॉलिसी बदल रही है समय अपने हिसाब से, तो इसमें भी थोड़ा सा एक प्रोडिक्शन में लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए इससे। और दूसरी फिर उनसे मतलब कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या किया गया कि जो हमारे जो बैंकों का विलय है तो बैंकों के विलय के बारे में कुछ उन्होंने भी डिस्कस किया। जैसे हमारे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का जो विलय है तो वो एक क्या करेगा कि हमारे बैंकिंग सेक्टर को मजबूत तो बनाएगा, लेकिन इसके लिए जो उन्होंने कहा कि जो समय है तो ये समय अनुकूल नहीं है कि बैंकों के विलय मतलब कि इस तरह किया जाए, क्योंकि इससे क्या होगा कि हमारी जो वर्तमान की इकोनॉमी जो डल मतलब कि मंदी की ओर जा रही है, तो इससे हमारे जो बैंकिंग जो सार्वजनिक क्षेत्र की बैंक है तो इनके जो एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह है तो टोटल विलय पे फोकस हो जाएगा, और जो हमारी जो मंदी की स्थिति है उस पर निवारण पे फोकस नहीं हो पाएगा। और जो हमारा बैंकिंग सेक्टर भी काफ़ी चुनौतियों से जूझ रहा है, जैसे कि एन पी ए है, है ना, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है, इस तरह की समस्याएं हैं, है ना। और जो है तो ये मतलब कि इन समस्याओं से है। और वही यदि एकीकरण वाली समस्या तो ये भी एक काफ़ी जटिल प्रक्रिया होती है, है ना, तो ये भी एक समस्या है। तो इससे भी थोड़ा सा मतलब कि ये अपना मेन वास्तविक उद्देश्य से भटक जाएगा, है ना, तो ये एक जटिल समस्या है।
और साथ ही ये मतलब कि ये जो योजना है तो ये समस्या को बढ़ाएगी वर्तमान स्थिति पे है तो अच्छा, दूरगामी परिणाम इसके बहुत अच्छे होंगे, लेकिन जो वर्तमान स्थिति अपनी अर्थव्यवस्था की उसके अनुसार थोड़ा सा ये जल्दबाजी है इसमें भी, है ना, तो ये भी है। और यहाँ तक सरकार का जो ऐसा मानना था कि ये बैंकों का यदि विलय हो जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा कि बैंक ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और थोड़ा सा बड़े हो जाएंगे, मतलब कि ज़्यादा स्ट्रांग वो हो जाएगा उनका। लेकिन इससे क्या होगा कि यदि हम कमज़ोर बैंक जो हैं, है ना, कमज़ोर बैंक जब कमज़ोर बैंकों को मजबूत बैंकों के साथ यदि विलय किया जाता है तो निश्चित तौर पे जो कमज़ोर बैंक है उनकी जो बैलेंस शीट है तो उनकी बैलेंस शीट जो ख़राब है तो निश्चित तौर पे जो मजबूत बैंक है उनको भी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पे उनको प्रभावित ही करेगा, है ना। तो ये भी कहीं ना कहीं एक मतलब कि कुछ इसके परिणाम, नकारात्मक परिणाम भी निकल सकते हैं, है ना, ये भी संभावना ऐसी पाई जा सकती है। तो और साथ ही ये जैसे कि कमज़ोर बैंक है तो इसीलिए इनको प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन में डाला गया था पीसीए में, है ना, तो इनकी इसी गति, इन्हीं गतिविधि के कारण हालांकि अब ये जो है तो मजबूत बैंकों को थोड़ा प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर पर निश्चित तौर पर प्रभावित तो करेंगे, उसको डिनाई नहीं किया जा सकता है, है ना। और यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो सरकार है तो उसको 2008 के लगता है कि वैश्विक वित्तीय संकट से हमें सबक भी लेना चाहिए था, क्योंकि हम इन स्थितियों को फेस कर चुके हैं, तो उनसे भी हमें थोड़ा सा सीख लेना चाहिए था और शायद ही संरचनात्मक मुद्दों के समाधान की पहल भी हमें करनी ही चाहिए, है ना। तो और साथ ही फिर उन्होंने डिस्कस किया कि जो हमारी जो वित्तीय नीति है और आर्थिक प्रबंधन है उसके संदर्भ में भी उन्होंने मतलब कि कुछ डिस्कस किया है, जैसे कि नोटबंदी और जीएसटी के बारे में तो बताया ही है, और वहीं उन्होंने यहाँ पास किया कि मुद्रा जैसे कि सरकार जो अपनी है तो इसमें मुद्रास्फीति को जो नियंत्रित करने का है तो इस सरकार ने ज़्यादा इस पर ध्यान दिया है वो भी। लेकिन दूसरी ओर ये देखा जाए तो ये जो मुद्रास्फीति पर नियंत्रण किया है तो कृषि क्षेत्र की कीमत पर आया है, है ना। तो इसके लिए कृषि क्षेत्र को कंप्रोमाइज़ किया गया कृषि क्षेत्र पे, है ना। तो इसीलिए तो वर्तमान में जो कृषि क्षेत्र है तो अपने पिछले चौदह साल के निचले स्तर पर पहुंच गई है, है ना। अपना कृषि निर्यात भी ज़्यादा एकदम सिकुड़ता चला जा रहा है और आयात बढ़ता जा रहा है इन क्षेत्रों पे, कृषि क्षेत्र जैसे जो, जो कि भारत कृषि क्षेत्र में बिल्कुल आत्मनिर्भर है, है ना। तो ये भी एक समस्या ही है, है ना। और वहीं मजदूरी खपत में गिरावट भी देखी गई है, है ना। और जो है तो इससे ग्रामीण क्षेत्र भी बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हो रहा है। एन पी ए जैसे संकट है और एन बी एफ सी क्षेत्र भी प्रभावित हो रहा है। अभी देखा गया कि आइलैंड एफ एस जैसी समस्याएं देखने को मिल रही हैं, है ना। और जो है तो बैंक ऋण में भी समस्या आ रही है, उद्यमियों को लेने में भी ऐसे वो जब ऋण नहीं मिलेगा तो अपने में यहाँ पास देश में इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा सा समस्याएं क्रिएट होती हैं, है ना। तो इस तरह की समस्याएं जो हैं तो बढ़ती जा रही हैं, है ना। और हालांकि ये सरकार के जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी प्रक्रिया की जो ये नियम है, संरचनात्मक सुधार, ये तो बहुत अच्छे हैं, ठीक है, संरचनात्मक सुधार, लेकिन ये जो है तो पूरी तरह से जो एमएसएमई सेक्टर है तो इसमें मदद नहीं कर पा रहा है, है ना। तो इसलिए सरकार का जो है तो राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम द्वारा जो लक्ष्य पूरे किए हैं उस पर ज़्यादा मतलब कि राजकोषीय उत्तरदायित्व जो बजट है मतलब कि वो थ्री पॉइंट थ्री अप्रॉक्स, तो उसको तो उस पर फोकस कर रही है, लेकिन सरकार ने इसमें भी पेट्रोलियम उत्पाद और कर उपकर को बढ़ा दिया है, इंक्रीज़ कर दिया है, जबकि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की जो कीमतें कम तो थी लेकिन उपभोक्ताओं को उसके एवज़ में पर्याप्त मतलब कि छूट नहीं दी गई जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इनके दाम कम हुए थे। तो इस प्रकार से मतलब कि उन्होंने इस वर्तमान जो आर्थिक मंदी है उसको अपने नज़रिए से स्पष्ट किया। तो चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल है नागरिक संहिता का वक्त, है ना, जनसत्ता का है। तो यहाँ पर जैसे कि अपनी समान नागरिक संहिता की बातें चल रही हैं तो वहाँ पर से सुप्रीम कोर्ट की भी टिप्पणी आई थी कि यहाँ पर से समान नागरिक संहिता के बारे में सरकार को कुछ मतलब कि सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी थी कि देश का ध्यान इस ओर जाना चाहिए कि किसी संहिता का निर्माण हो जो अभी तक की लंबित है, है ना। अब इसको यदि देखा जाए तो उन्नीस सौ छप्पन में हिंदू कानून जब बना था तभी से ये जो है तो मतलब कि समान नागरिक संहिता की जो मांग थी तो और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगी थी, है ना। तो ये ये समान नागरिक संहिता जो है तो ये तो ये, इसके लिए भी कहा जा रहा है लोगों द्वारा कि ये जो तो वर्तमान स्थिति मतलब कि एक सही समय जैसे कि अपने तीन तलाक जैसे मुद्दे हैं, है ना, तीन तलाक जैसे जो निर्णय सरकार के हैं इसने लिया है तो उसी पे ये फिर से एक प्रकार से बहस ही छिड़ गई है कि इसमें से समान नागरिक संहिता होना चाहिए, है ना। और इसके लिए कुछ लोगों का तर्क भी है कि जैसे अपने विधि आयोग का भी, विधि आयोग ने भी इसके बारे में कहा था कि अभी वर्त, जो वर्तमान परिस्थितियां हैं तो समान नागरिक संहिता के अनुकूल नहीं है, है ना। तो इसी बारे में इस तरह के तर्क भी हैं। और वही विविधता को भी इसके बारे में बताया था कि विविधता भारत की है तो इसलिए समान नागरिक संहिता नहीं मतलब कि इतना ज़्यादा अभी सूटेबल नहीं है, है ना। वही देश में विवाह और उत्तराधिकार संबंधित कानून एक समान नहीं हो सकते, इस तरह के तर्क भी दिए जा रहे हैं। लेकिन इसके इसके लिए एक बेहतर उदाहरण भी है कि गोवा, गोवा में जो कि जो समान नागरिक संहिता लागू है बहुत ही अच्छे तरीके से, ये एक बेहतर एग्जाम्पल हो सकता है समान नागरिक संहिता की ओर बढ़ने के लिए, है ना। तो ये क्योंकि इसी तरह की चीज़ें तो वहाँ पास भी है, वो भी अपने एक देश का ही एक राज्य है, तो वहाँ पास जब पॉसिबल हो सकता है तो पूरे देश में क्यों नहीं हो सकता है, है ना। तो इस बारे में भी बातें की गई हैं। वहीं इसकी ज़रूरत के बारे में भी क्यों होना चाहिए तो इसके बारे में भी कहा कि देश में समानता का भाव जागृत होगा और वही जो अपनी जाति धर्म या मजहब इनके आधार पर जो भेदभाव है तो उसमें भी थोड़ा बहुत मतलब कि इससे काफ़ी सुधार होगा, है ना। और इसीलिए इसकी मतलब कि डिमांड बढ़ रही है समान नागरिक संहिता की। और वही समान नागरिक संहिता के निर्माण में सरकार को ऐसा मतलब कहा, ये एडिटोरियल है हालाँकि, तो इसमें कहा भी गया है कि इच्छा शक्ति का सरकार को अपना परिचय देना चाहिए, जिस तरह से उसने आर्टिकल 370 को हटाने के लिए दिखा दिया था। तो यही है। नेक्स्ट आर्टिकल अपना चलते बिजनेस स्टैंडर्ड का निर्यात की समस्या। तो इसमें अपनी हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़े ये थे कि अगस्त 2019 में देश का जो निर्यात है वो छः फीसदी तक कम हुआ था। यह निर्यात क्षेत्र में सबसे लंबी मंदी है, ठीक है। तो मतलब कि ये बहुत ही ज़्यादा निर्यात सेक्टर अपना पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है। हालाँकि सरकार डे बाई डे अच्छे मतलब कठोर कदम उठा भी रही है, निर्यात क्षेत्र को प्रोत्साहित कर रही है, है ना। अभी हाल ही में रियल इस्टेट के क्षेत्र में भी काफ़ी कुछ सुधार देखे गए हैं, सरकार द्वारा कदम उठाए गए हैं, है ना। तो वो भी हो रहा है, लेकिन समस्याएँ तो आर्थिक मंदी की तरफ तो देश इकोनॉमी जा ही रही है, तो उसमें भी सुधार हालाँकि हो रहे हैं धीरे धीरे। तो ये जो है तुम्हारी समस्याएँ हैं तो उसके बारे में यहाँ पास इस आर्टिकल में है कि ये जो है तो आयात में भी गिरावट जिस तरह से एक स्पेशल है कि जैसे ढांचे का समस्या का देश के बाहरी संतुलन की स्थिरता पर जो तत्कालिक असर तो नहीं होगा, लेकिन ये जो हमारी जो घरेलू मांग है उसमें कमी के चलते आयात में भी गिरावट आ ही रहा है, है ना। तो एक प्रकार से वो एक संतुलन मतलब बता रहा है कि क्यों ऐसा आयात क्यों कम हो रहा है, क्योंकि मांग कम हो रही है, है ना। तो ये भी है, इसके लिए एक कारण हो सकता है कि आयात के कम होने का। तो इसको वहीं यदि देखा जाए कि यहाँ पास जो है तो एक समस्या सबसे बड़ी को अपना जो इंजीनियरिंग गुड्स थे, है ना, तो इंजीनियरिंग गुड्स के जो निर्यात होता है, एक्सपोर्ट होता है, भारत बड़े मात्रा में इंजीनियरिंग गुड्स का निर्यात करता है, तो उसमें भी काफ़ी गिरावट देखी गई। निर्यात हमारे एक्सपोर्ट इंजीनियरिंग गुड्स का बहुत ही ज़्यादा मतलब गिरा हुआ है, जो कि पिछले वर्ष जो देखा गया था इसमें सुधार हुआ था, मतलब इसका एक्सपोर्ट पिछले वर्ष बढ़ा था, जो कि वर्तमान में इस वर्ष जो काफ़ी गिरा हुआ है, है ना। वहीं ये जो अभी हाल ही में मतलब कि हमारे वाणिज्य मंत्री जो पीयूष गोयल जी ने बोर्ड ऑफ ट्रेड की बैठक में भी कहा था कि देश को सरकार के द्वारा तय विकास लक्ष्य हासिल करने हैं तो उसे निर्यात में उन्नीस से बीस फीसदी की दर से वृद्धि हासिल करनी होगी। वो तो निश्चित तौर पे मतलब कि अपने हमें अपने निर्यात को बढ़ाना ही होगा, लगभग उन्नीस से बीस फीसदी, तभी जाकर के हम वर्तमान स्थितियों से मतलब कि बेहतर तरीके से निपट पाएंगे, है ना। वहीं अपने जो अगले पाँच वर्ष हैं उसमें अगले पाँच वर्ष में एक लाख करोड़ डॉलर मूल्य का निर्यात किया जा सकता है, इसके बारे में संभावनाएं भी व्यक्त की गई हैं। और वही इसके लिए बताया गया कि जो हमारी जो वर्तमान वैश्विक आर्थिक परिदृश्य है तो वो भी भारत के लिए तो एक सकारात्मक ही हो सकता है, क्योंकि जैसे कि अमेरिका चीन का ट्रेड वार हो गया, है ना, ट्रेड वार तो ये भारत के लिए कह सकते हैं कि एक अवसर, भारत को इसको एक अवसर के तौर पे देखना चाहिए, है ना। तो ट्रेड वार हो गया, है ना, तो इसी में से जैसे वैश्विक मंदी की स्थिति है तो भारत इसमें काफ़ी कुछ मतलब कि अपना एक्सपोर्ट को बढ़ा सकता है तेज़ी के साथ, है ना। तो जैसे कि हमारी अभी वर्तमान में वैश्विक जो व्यापार है तो उसमें मात्र हमारी दो फीसदी हिस्सेदारी है, है ना। तो इसको भारत के लिए कह सकते हैं कि वैश्विक परिस्थितियाँ भारत के निर्यात के अनुकूल हैं, तो भारत इसमें अपनी मतलब कि विश्व बाज़ार में अपनी मतलब धाक जमा सकता है भारत। तो ये कहा गया है। वहीं निर्यात की वृद्धि हो जाएगी तो हालाँकि ये जो है इस वित्त वर्ष में जो दूसरी बार निर्यात वृद्धि में जो सालाना आधार में जो कमी आई है तो इसी बारे में जो हमारी हालाँकि जो हमारी केंद्रीय वित्त मंत्री जी हैं तो भी निर्यात को बढ़ावा देने के काफ़ी कुछ मतलब प्रयास लगातार जारी हैं। और निर्यातकों को जो प्रोत्साहन भी मतलब दिए जा रहे हैं, उनमें शुल्क में छूट दी जा रही है है ना। तो उत्पाद निर्यात में कर छूट भी दी जा रही है, जिसको निर्विका वगैरह कह के मतलब नाम दिया गया है है ना। तो ये हमारे निर्यात को निश्चित तौर पे मतलब कि बूस्ट करेगा, है ना। और वहीं जो है तो सवाल यहाँ पास ये है कि जो देश का जो निर्यात है तो तभी मतलब कि प्रतिस्पर्धी हो जाएगा, क्योंकि हमारे वर्तमान में जो निर्यात बहुत ही कम है। तो जो वैश्विक उस पर देखा जाए तो हमारे जो वो है तो मतलब कि टिकता नहीं निर्यात जो है तो प्रतिस्पर्धा मतलब ज़्यादा प्रतिस्पर्धा है। जैसे चाइना वगैरह हो गया और देश हो गए तो उनके जो वस्तुओं की अपेक्षा हमारे जो निर्यात है वो कुछ ज़्यादा प्रतिस्पर्धी नहीं हो पाती है है ना। तो उसमें भी ये हमारा मतलब कि हमारे लिए अनुकूल समय है कि हम बेहतर तरीके से अपने निर्यात को बढ़ावा दे सकें और वैश्विक बाज़ार पे अपना स्थान हम हासिल कर सकते हैं। तो उसके लिए कुछ समस्या जैसे कि लाल फीताशाही, रेड टेपिज्म वगैरह है है ना, ऋण की उपलब्धता जैसे ढांचागत समस्याएँ हैं, तो इनसे भी इन्हें हम हल करके अपने निर्यात को भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और वहीं जो है तो निर्यातकों के लिए वस्तु एवं सेवा करके इनपुट कर क्रेडिट में भी जो जो मतलब ऑटोमेटिक से क्षेत्र से जो रिफंड वगैरह है है ना, तो ये भी थोड़ा सा रियायत दे दी गई, फ्लेक्सिबिलिटी दी गई, जिससे कि एक्सपोर्ट को बढ़ावा मिल सके, है ना। तो ये निर्यातकों को ज़्यादा थोड़ा प्रायोरिटी दी जा रही है है ना। वही जीएसटी इनपुट टैक्स क्रेडिट वगैरह जो है तो इसमें जो सुविधाएँ दे दी गई हैं। वहीं आरबीआई के द्वारा जो है तो निर्यातकों को जो प्राथमिक क्षेत्र के ऋण मानक है उनमें भी थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी दे दी गई है। तो इससे भी निश्चित तौर पर शायद तक अपना जो निर्यात है तो थोड़ा उसको बूस्ट मिलेगा। वहीं यहाँ पर से देखें तो जो निर्यात क्षेत्र में हम समस्या ये आती है कि जो हमारे निर्यात क्षेत्र हैं उसकी जो वैश्विक मानक हैं तो उसको जो है तो ये जो अंतर होता है तो असली अंतर यहाँ पर निर्यात क्षेत्र में वैश्विक मानकों को अपनाने से ही आएगा। यहाँ पर निर्यात मंजूरी जो है तो उसको हमारे मतलब कह सकते हैं कि निर्यात मंजूरी से जो काम अभी हाथ से किए जाते हैं उनको जो है क्या हो गया, डिजिटल हो जाएगा, है ना। तो इससे भी थोड़ा बदलाव से हमारी जो तकनीक के इस्तेमाल भी तक, तकनीक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, तो इससे भी थोड़ा सा हमारी एक्सपोर्ट में थोड़ा बूस्ट हो सकता है। और यहाँ पास एक एक जो बंदरगाह पे हमारे जो टाइम वगैरह जैसे जहाज़ हैं और जहाज़ जैसे आए तो ट्रकों के लौटने का समय जो है तो जो उनके जो वैश्विक मानक हैं तो उसके अनुरूप हमारे जो भी टाइम जो है तो वो भी उसी तरह से मतलब एकदम सिस्टम से तकनीक का प्रयोग करके हो जाए कि मतलब एकदम डायरेक्ट चीज़ें लगी हों, जीपीएस वगैरह से सब इंटरलिंक हो, तो चीज़ें मतलब कि समय की इससे बचत होगी और जल्दी जल्दी चीज़ें हो जाएंगी, है ना। तो वैश्विक बंदरगाहों की तरह इससे कम समय में हम ज़्यादातर चीज़ें प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी इससे, और जो हमारे ट्रक आधे घंटे में मतलब कि काम वो हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा।
तो इस तरह के लक्ष्य लेकर के चलेंगे तो हमारे निर्यात जो है तो प्रतिस्पर्धा विश्व में मतलब कि हमारा थोड़ा सा निर्यात काफ़ी कुछ बढ़ेगा और सुधार होगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। और हाँ, आर्टिकल जैसा है उसके बारे में आप जो भी सुझाव कुछ आपके हों तो आप उसको दे सकते हैं, है ना, उसका आपका उसका स्वागत है। और वही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।